हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका SG Food World में। आज मैं लाई हूँ आपके लिए चटपटी मूंग दाल की रेसिपी। मूंग दाल में फ़ैट कंटेंट बहुत ही कम होता है और प्रोटीन बहुत ज़्यादा, तो इसलिए बहुत ज़रूरी हो जाता है कि दालों को हम अपने डेली डाइट रूटीन में इंक्लूड करें। पर एक ही स्टाइल में बनाई गई दाल हम रोज़ रोज़ नहीं खा पाते, तो इसलिए आज मैं लाई हूँ मूंग दाल को नए स्टाइल में बनाने की रेसिपी। पर इसे बनाने से पहले अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है एक बाउल मूंग दाल का, जिसे मैंने धो लिया है। सेम साइज़ बाउल से डेढ़ कप पानी डाला है और इस दाल को पंद्रह मिनट के लिए भिगो दिया है। पंद्रह मिनट भीगने के बाद ये कुछ इस प्रकार लगेगी। अब एक कढ़ाई लेंगे और उसमें डालेंगे चार टेबलस्पून refind oil. इसमें ऐड करेंगे चुटकी भर हींग, आधा टीस्पून जीरा। सौटे कर लेंगे। फ्लेम को मीडियम टू हाई रखना है। इसमें डलने वाले बाकी Ingredients देख लेते हैं। आधा बारीक कटा हुआ प्याज, आधा बारीक कटा हुआ टमाटर, एक हरी मिर्च जिसे हमने फाइन चॉप कर लिया है, और धनिया गार्निश के लिए। जीरा भुन जाए, मतलब हल्का सा कलर चेंज हो जाए, तो उसमें डाल देंगे प्याज जो हमने चॉप करके ऑलरेडी तैयार किया हुआ है। फ्लेम को हाई रखेंगे। साथ ही डाल देंगे हरी मिर्च। मिक्स कर लेंगे अच्छे से। प्याज हल्का सा भुन जाए, मतलब ट्रांसलूसेंट हो जाए, तो इसमें ऐड कर देंगे नमक आधा टीस्पून। सारे सूखे मसाले डालते वक्त फ्लेम को मीडियम कर देंगे। एक चौथाई टीस्पून हल्दी। साथ के साथ मिक्स करते जाएंगे।
अब ऐड करेंगे आधा टीस्पून कुटी मिर्च, आधा टीस्पून धनिया पाउडर। सारे Ingredients को मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें ऐड करेंगे टमाटर जो हमने चॉप करके रखे हैं। सिर्फ हाफ क्वांटिटी डालनी है हमें। ऐड करेंगे एक चौथाई टीस्पून kasturi methi। अब ऐड करेंगे दाल जो हमने भिगो कर रखी थी। स्टर करेंगे अच्छे से। फ्लेम को हाई रखना है और एक उबाल आने देना है। उबाल आ चुका है। अब फ्लेम को मीडियम कर देंगे और कढ़ाई को लिड से कवर कर देंगे ताकि दाल अच्छे से पक जाए। अगर आप दाल को कुकर में बना रहे हैं तो आपको कुछ ज़्यादा नहीं करना, एक विसल लगवानी है। पर अगर आप कढ़ाई में बना रहे हैं तो इसे स्टीम से पकने दीजिए। पंद्रह मिनट बाद चेक करते हैं दाल पकी है या नहीं। इसे चेक करने के लिए एक दाना हाथ में लीजिए और फिंगर्स के बीच में प्रेस करके चेक कीजिए कि दाल पकी है या नहीं। अगर वो आराम से दब रही है तो मतलब दाल पक चुकी है। थोड़ी सी कसर रह गई है। पाँच मिनट के लिए और ढक देते हैं। अब दोबारा चेक करते हैं। बिल्कुल तैयार है चटपटी मूंग दाल। सर्व करते समय ऊपर से डालिए आधा नींबू का रस। गार्निश कीजिए धनिए और टमाटर के साथ। एंजॉय कीजिए ये रेसिपी अपनी फैमिली के साथ। बताइएगा ज़रूर कैसी लगी आप सबको नए स्टाइल में बनाई गई ये मूंग दाल। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। मिलेंगे ऐसी ही और मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।